सलाम ओलेकुम गाइज एंड वेलकम टू आउटोनेस्ट आज की इस वीडियो में हम रिव्यू करने जा रहे हैं सुजुकी एवरी वैन गाव यह सुजुकी एवरी की फिफ्थ जनरेशन है पाकिस्तान में सुजुकी एवरी के छे वैरियंट्स इंपोर्ट होते हैं और जिस वैरियंट्स का हम रिव्यू कर रहे हैं वो है सुजुकी एवरी जॉइन तो स्टार्ट करते हैं सुजुकी एवरी के एक्स्टीरियर से सुजुकी एवरी के अंदर क्रिस्टल हेड लेम्प्स मौजूद है जिसके अंदर हेलोजिन बल्ग दिया गया है उसके साथ इसके अंदर पार्किंग लाइट और टर्न सिगनल्स भी मौजूद है सुजुकी एवरी वैन के बंपर में फॉग लाइट इंस्टॉल नहीं है इसके लावा बंपर का डिजाइन भी बहुत सिंपल है अब बात कर लेते हैं सुजुकी एवरी वैन की साइड प्रोफाइल की तो सुजुकी एवरी वैन का बॉक्सी शेप है इसके लावा साइड पर एक इंडिकेटर मौजूद है सुजुकी एवरी वैन में 12 इंच के वील्स दिये गए है इसके लावा फ्रेंट में डिस्क और रेर में ड्रम ब्रेक्स दिये गए हैं इसके लावा सुजुकी एवरी के पिछले चारों शीशों में प्राइवेसी ग्लास लगा हो है और इन में सन वाइजर्स भी इंस्टॉल्ड है इसके लावा सुजुकी एवरी में एक रूप माउंटेड एंटीना भी मौचू रहे है इसके लावा सुजुकी एवरी के बैक व्यू मिरर्स का डिजाइन भी सिंपल है ये मिरर्स आटो एड़ेस्टिबल हैं अब बात कर लेते हैं सुजुकी एवरी के बैक एंड की सुजुकी एवरी की टेल लाइट्स बंपर के अंदर इंस्टॉल्ड है इन टेल लाइट्स के अंदर इंडिकेटर, डिवर्स लाइट और ब्रेक लाइट दी गई है सुजुकी एवरी के अंदर आइटी एल सस्पेंशन सिस्टम दिया गया है इसके लावर रियर पे वाइपर भी मौझूद है सुजुकी एवरी में एक हाई माउंटेड प्रेक लाइम भी दिया गया है जिसके साथ विंडो ओशर भी मौझूद है ओवर ओल सुजुकी एवरी वैन के एक्स्टीर की बात करें तो जैसे के इसका नाम सुजुकी एवरी वैन है तो इसकी शेप भी बिल्कुल एक वैन की जैसी है सुजुकी एवरी में रिमोट की लॉक अनलॉक दिया गया है अब चलते हैं सुजुकी एवरी के इंटीरियर की तरफ सुजुकी एवरी की डो ट्रिम में प्लास्टिक का यूज़ किया गया है ग्राइवर साइट पर पावर विंडो स्विचेस और साइट व्यू मिरर्स को कंट्रोल करने के लिए स्विच दिये गए हैं इसके लावा डोर्स में स्पीकर भी मौजूद है इसके लावा सुजुकी एवरी में फैबरिक सीट कवर्स दिये गए है इसके लावा इंटिरियर में ड्राइवर साइट पर हैट लाइट वीम एड़्जर्स मौजूद है सुजुकी एवरी के डैश बूर्ड के अंदर चार एर कंडिशनिंग वेंड्स दी गए हैं इसके लाव इंटिरियर में एक बारा वोर्ड का सॉकिट भी मौजूद है गलव बॉक्स के अंदर भी अच्छी खासी गुंजाईश मौजूद है इसके अलावर ड्राइवर साइड पे एक स्टोरेज ट्रेल भी दी गई है और ड्राइवर और पसेंडर साइड पे एक एर बैक भी मौजूद है सेंटर कॉंसोल के अंदर दो कप होडलर्स हैं इसके अलावा फर्ट रो के लिए केविन लाइट भी मौजूद है और ड्राइवर और पैसेंजर के लिए सैन वाइजर भी दिया गया है सुजुकी एवरी के गेज क्लस्टर में स्पीड, फ्यूल गेज और गेर इंडिकेटर्स दिये गए हैं इसके अलावा सुजुकी एवरी की एसी की थ्रो भी अच्छी है सुजुकी एवरी आटो और मैनियल दो ट्रांस्मिशन ओप्शन के साथ अवेरियबिल है आटो के अंदर पार्क, रिवर्स, नूट्रल, ड्राइफ, सेकंड और लो रेंज गेर्स का ओप्शन दिया गया है इसके इलावा ड्राइवर साइट की पावर विंडो आटो है और इसके अंदर इलेक्ट्रोनिक पावर स्टेरिंग दिया गया है सुजुकी एवरी के साइड व्यू मिरर्स भी इलेक्ट्रोनिकली एडजस्टेबल है सुजुकी एवरी की सेकंड ड्रो के लिए स्लाइडिंग ड्रोर्स दिखें हैं इसके लावर इंडोर्स के अंदर चाइड लॉग का ऑप्शन भी दिया गया है प्रोर्स दिखें टी है इसके लावा सुजुकी एवरी की सेकंड रो सीट्स फुली रिकलाइनेबिल भी है जबके इन सीट्स का लेग रूम और हेड रूम भी काफी जादा है सुजुकी एवरी वैन में जॉइन वेरियंट के अंदर पिछले दो दर्वाजों में पावर विंडोस नहीं दी गई है झाल इसके लावा सेकंड रो के लिए कप होल्डर्स और आम रेस को आप्शन में मौझूद है अब चलते हैं सुजुकी एवरी की ट्रंक की तरफ तो क्यूंकि ये एक वैन है तो इसकी ट्रंक में काफी जादा स्पेस मौझूद है और आप इसको एज़ा थर्ड रो भी यूस कर सकते हैं अगली सीड्स को फोल्ड करकर इस गुंजाइश को मजीद बढ़ाया जा सकते हैं सुजुकी एवरी वैन में छेसो साट सीसी इन लाइन थ्री सिलिंडर एंजन दिया गया है ये इंजन 43 होर्स पावर और 68 न्यूटन मीटर आफ टोर्क जनरेट करता है जबके सुजुकी एवरी के अंदर एक छोटी बूट स्पेस भी दिया है जहां से आप सुजुकी एवरी के तमाम फ्लिविट्स को एक्सेस कर सकते हैं अब बात कर लेते हैं सुजुकी एवरी के प्राइस की तो सुजुकी एवरी पाकिस्तान में आपको 10 से 12 लाग की प्राइस के अंदर मिल जाती है जो के पाकिस्तान में फैमिलीज के लिए एक बहुत अच्छा आप्शन है अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इसको लाइक करना नहीं भूलेगा और हमारे चैनल को सबस्क्राइब करें और बैल आइकन पे जरूर क्लिक कीजेगा ताकि हमारी आने वाली हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल जाए मिलते हैं नई वीडियो के साथ अल्ला हाफिस